है ना लाजवाब, बेहतरीन। हाय एवरीवन, नमस्कार, मैं प्रशांत स्वागत करता हूं आपका Pkfoodies Kitchen में। सो दोस्तों, आज बनाएंगे राजस्थान का प्रसिद्ध काले चना की रेसिपी। ना इसमें प्याज पड़ेगा, ना अदरक, ना लहसुन, फिर भी इसका स्वाद इतना बेहतरीन आएगा दोस्तों, आप एक बार बनाकर खाएंगे तो आप इसके दीवाने हो जाएंगे। बनाना बहुत ही आसान है, तो चलिए हम और आप मिलकर बनाते हैं आज की यह बेहतरीन रेसिपी। राजस्थान की प्रसिद्ध रेसिपी राजस्थानी काले चने की सब्जी बनाने के लिए दोस्तों एक बड़े कप हम यहाँ पर चना लिए हैं। चना बाजार में दो प्रकार का मिलता है, एक छोटे दाने का, एक बड़े दाने का। तो हम यहाँ पर बड़े दाने वाला लिए हैं, इससे यह रेसिपी बहुत ही बेहतरीन बनेगा दोस्तों। तो चने को रात में दोस्तों हम पानी में भिगो दिए थे, चना अच्छे से फूल चुका है और हमने धोकर अच्छे से रेडी कर लिया हुआ है। तो अब चलिए चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो सबसे पहले काले चने को प्रेशर कुक करेंगे, धीमी धीमी आंच में एक सीटी लगाएंगे। तो चने को ऐड करते हैं कुकर में। अब इसमें आधा लीटर के करीब पानी ऐड करेंगे। प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा देंगे और धीमी धीमी आंच में एक सीटी लगाएंगे। तो धीमी धीमी आंच में चना प्रेशर कुक हो रहा है। तो अब क्या करेंगे, चने के लिए मसाला तैयार कर लेंगे। तो मसाला तैयार करने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर 100 ग्राम फ्रेश दही लेंगे। दही एकदम फ्रेश लेना है दोस्तों, दही खट्टी नहीं होनी चाहिए। और लेंगे 2 टेबलस्पून बेसन, चने का बेसन, ये बस। 2 टीस्पून डालेंगे भर भर के धनिया, 1 टीस्पून डालेंगे हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। अब इस मिश्रण को अच्छे से मिला लेंगे ताकि बेसन में गुठलियाँ ना पड़े। इस मिश्रण को मिलाते समय एक बात का विशेष ध्यान देना होगा दोस्तों हमें कि हमारे बेसन में गुठलियाँ ना पड़े। इसे अच्छे से हम मैश कर लेंगे। ये मिश्रण हमारा दोस्तों अच्छे से फेंट चुका है, तो इसे एक स्थान पे रख देंगे। तो मीडियम फ्लेम में दोस्तों एक सीटी आ चुका है हमारे काले चने में। इसको ओपन करते हैं और सीटी भी बैठ चुका है। ये देखिए, नॉर्मली दोस्तों एक सीटी में जो चना है वो कुक हो जाता है और ये चना पक गया है, दिखाते हैं।
ये देखिए दोस्तों, नॉर्मली एक सीटी में जो है चना पक जाता है और चना अच्छे से कुक हो चुका है। अब क्या करेंगे दोस्तों, चने को थोड़ा सा हम मैश कर देंगे। तो लगभग दोस्तों कलछे से 20% हम चने को मैश कर चुके हैं, देख सकते हैं। तो अब चलिए चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो कढ़ाई को दोस्तों यहाँ पर अब गरम कर लिए हैं। इसमें ऐड करेंगे दो टेबल स्पून सरसों का तेल। ये बस तेल के साथ ऐड कर देंगे दो टेबल स्पून शुद्ध देसी घी। कढ़ाई में तेल और घी दोस्तों अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें ऐड करेंगे दो बड़ी इलायची लिए हैं जिसको हम कूट लिए हैं, एक से डेढ़ इंच दालचीनी का टुकड़ा है, चार से पाँच लौंग है, एक छोटी चम्मच साबुत जीरा है और चार से पाँच हरी मिर्च है जिसको बीच से चीरा लगा लिए हैं। तो इसको ऐड कर देंगे। तो फ़ौरन यहाँ पर दोस्तों गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसमें ऐड कर देंगे दो चुटकी हींग। तो ये गया दो चुटकी हींग। तो अब फाइनली हम उस मसाले को ऐड करेंगे जो हम मैरिनेट करके रखे हुए थे, जिसमें दही, बेसन और सूखे मसाले का मिश्रण था। तो इसे ऐड कर देंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करके अच्छे से मसाले को निकाल लेंगे। अब इस मसाले को दोस्तों अच्छे से हम यहाँ पर भून लेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों मसाले को निरंतर चलाते रहेंगे और मसाले को हम तब तक भूनेंगे जब तक मसाले से तेल अच्छे से रिलीज़ ना होने लगे, यानी एकदम जब मसाला तेल छोड़ने लगेगा दोस्तों तब तक हम इस मसाले को भूनेंगे। सो फाइनली दोस्तों मसाले में से तेल रिलीज़ होना शुरू हो चुका है, यानी हमारा मसाला जो है एकदम परफेक्ट रूप से तैयार है। तो अब क्या करेंगे, उबाले हुए काले चने को हम ऐड कर देंगे, पानी भी ऐड कर देंगे। तो अच्छे से यहाँ पर मिला लेंगे। तो जब हम चने को उबाल रहे थे तो लगभग हाफ लीटर पानी दोस्तों हम डाले हुए थे और अभी चने को ऐड करने के बाद एक छोटी कप के बराबर पानी को ऐड किए हैं। इसका ग्रेवी बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं रहता है और बहुत पतला भी नहीं रहता है, तो ये इतना पानी पर्याप्त है हमारे ग्रेवी के लिए। तो इसमें लास्ट इंग्रेडिएंट्स ऐड कर देंगे, स्वाद अनुसार नमक और चाट मसाला। ये गया स्वाद अनुसार नमक थोड़ा सा और डालेंगे और एक छोटी चम्मच चाट मसाला ऐड कर देंगे। अब इसे दोस्तों ढक देंगे और अच्छे से उबाल आने तक लगभग पाँच से सात मिनट तक पकाएंगे। तो लगभग सात मिनट के करीब हो चुका है चने को ढककर पकाते हुए। तो अब इसे ओपन करते हैं और गैस की फ्लेम को बंद करते हैं। एकदम परफेक्ट तरीके से हमारा राजस्थानी काले चने की सब्जी तैयार है दोस्तों। थोड़ा सा हरी धनिया कटी हुई एकदम बारीक बारीक बड़े प्यार से डाल देंगे दोस्तों। है ना लाजवाब, बेहतरीन। सो दोस्तों, बहुत ही आसान तरीके से हमने तैयार कर लिया राजस्थानी काले चने की सब्जी, जो कि हेल्दी भी है और बहुत टेस्टी। तो आप भी बनाएं दोस्तों घर पर राजस्थानी काले चने की सब्जी, खुद खाएं और अपने पूरे परिवार को खिलाएं। है ना लाजवाब, बेहतरीन। तो कैसा लगा दोस्तों राजस्थान के हर घर में बनाए जाने वाला राजस्थान की प्रसिद्ध राजस्थानी काले चने की सब्जी, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हमारे चैनल पे दोस्तों यदि आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, साथ में वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक बेहतरीन रेसिपी के साथ। नमस्कार।